सिकर के रामगर कजबे में घरिलू कलय के चलते एक महिला अपने दो साल के बच्चे के साथ दो मंचिला इमारत से कूद कर उसने आत्महत्या का प्रयास किया इसमें दोनों मावेटे गंभी रुप से घायल हो गए असपास मौझूद लोगों ने घायलों को समय रहते अस्पताल में भरती करवाया जहां से उन्हें जैपूर के लिए रैफर किया गया वहीं जब महिला आत्महत्या की धंकी दे रही थी उसी समय लोगों ने विडियो भी बना लिया फिलाल दोनों मावेटे का इलाज भी जारी है फत्यपूर में एक महिला ने दो साल की बच्चे के साथ अपने घर की छट से कूद कर आत्महत्या करने का प्रयास किया लेकिन ये महिला जब आत्महत्या करने की धंकी दे रही थी उसी समय आसपास के मुझूदा लोगों ने इस महिला का विडियो बना लिया समय रहते इस महिला को लोगों ने अस्पताल पहुँचाया जहां अभी इनका इलाज जारी है